भारत चीन में तनाव, आर्मेनिया अजरबैजान में तनाव, ताइवान चीन में तनाव, अमेरिका चीन में तनाव। क्या दुनिया विश्व युद्ध की तरफ बढ़ रही है? इस सवाल के जवाब का इंतजार हर किसी को है। और ऐसे हालात के बीच जब पीएम मोदी और रूसी राष्ट्रपति पुतिन की बातचीत होती है तो हर किसी का ध्यान उस बातचीत पर चला जाता है। इस बातचीत में क्या कुछ हुआ है, ये सब भारत तक आपको बताने जा रहा है। पीएम मोदी और रूसी राष्ट्रपति के बीच फोन पर बात हुई है। इस दौरान पीएम मोदी ने राष्ट्रपति पुतिन को जन्मदिन की बधाई दी। पीएम मोदी ने रूस के राष्ट्रपति Vladimir Putin को उनके 68वें जन्मदिन पर टेलीफोन पर बातचीत के दौरान शुभकामनाएं दी हैं। इस दौरान दोनों देशों के बीच विशेषाधिकार प्राप्त रणनीतिक साझेदारी को बढ़ाने के लिए पीएम मोदी ने रूसी राष्ट्रपति के व्यक्तिगत पहल की जमकर सराहना की है। इससे पहले रूस के राष्ट्रपति Vladimir Putin ने भी पीएम मोदी को उनके जन्मदिन पर चिट्ठी भेजकर बधाई दी थी। कहने के लिए मौका जन्मदिन का था, लेकिन यह हर कोई जानता है कि जब दो ताकतवर देश के लीडर आपस में बात करते हैं तो वो कई जरूरी मुद्दों पर चर्चा करने से नहीं चूकते। ये बातचीत का दौर लगातार जारी है। इससे पहले भी पीएम मोदी और रूसी राष्ट्रपति की फोन पर बातचीत हुई है। रूसी राष्ट्रपति की तरफ से आए फोन पर पीएम मोदी की लंबी चर्चा हुई थी। उन्होंने भारत रूस की विशेष और विशेषाधिकार प्राप्त सामरिक भागीदारी को और मजबूत करने के लिए अपनी प्रतिबद्धता दोहराई और कोरोना के बावजूद द्विपक्षीय बातचीत में निरंतर गति के लिए सराहना की। विदेश मंत्रालय ने बताया था कि पीएम मोदी ने इस साल एससीओ और ब्रिक्स की रूसी अध्यक्षता के लिए राष्ट्रपति पुतिन को बधाई दी। उन्होंने इस साल के आखिर में आगामी एससीओ और ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए अपनी उत्सुकता भी व्यक्त की थी। साथ ही भारत द्वारा आयोजित किए जाने वाले एससीओ शासनाध्यक्षों की परिषद में भी उनसे मिलने की इच्छा जताई थी। भारत और चीन के तनाव के बीच होने वाले ब्रिक्स की बैठक काफी अहम मानी जा रही है। भारत और चीन के बीच रूस एक अहम कड़ी है। ऐसे में रूस की भूमिका इस माहौल में काफी अहम है। एक तरफ जहां पूरी दुनिया में तनाव है, वहीं पुतिन के जन्मदिन के मौके पर रूस ने अपनी सबसे घातक missile hypersonic cruise missile Zircon का सफल परीक्षण किया। रूस के रक्षा मंत्रालय ने बताया है कि इस मिसाइल का परीक्षण बैरेंट्स सागर में किया गया। इस मिसाइल ने ध्वनि की तुलना में 8 गुना ज्यादा स्पीड में 450 किलोमीटर की दूरी तय की और अपने लक्ष्य को तबाह किया। ब्यूरो रिपोर्ट, bharat tak।